हेलो दोस्तों, इस video में E S I C U D C stenographer का जो नोटिस आया है, नोटिफिकेशन आया है, उसको लेकर के हम लोग इस video में बात करते हैं। आप में से बहुत सारे कैंडिडेट जो है इसको लेकर के पूछ रहे हैं। आप सभी के लिए जो है गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, आप सभी के लिए जो है ग्रेट न्यूज है। इस video में हम लोग बात करेंगे notification जो है इसका कब तक आपको जो है देखने को मिलेगा, इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा, इसमें आपका एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहेगा और आपका जो है एज लिमिट क्राइटेरिया क्या रहेगा, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, सब कुछ जो है दोस्तों इस video में हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। दोस्तों आप BANKING और इंश्योरेंस एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप सभी के लिए गोल्डन टाइम है। इसमें आपका सैलरी की बात करें तो 25,500 से लेकर के 81,000 प्लस जो है इसमें सैलरी है। और दोस्तों ये एग्ज़ाम जो है काफ़ी आसान होगा। आप BANKING और इंश्योरेंस एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप जो है इस एग्ज़ाम को निकाल लेंगे। अभी से आपको जो है इसका प्रिपरेशन स्टार्ट कर देना है। और दोस्तों बैंक क्लर्क से इसका कंपैरिजन करें तो ये जो है one of the best job माना जाएगा और एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर आता है। तो सब कुछ जो है इस video में डिटेल में डिस्कस करेंगे। आप सभी के जितने सारे डाउट है इस video से क्लियर हो जाएगा। तो आप सब लोग जो है इस video को लाइक कर दीजिए और आप अपने चैनल BANKING CAREER पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सभी को डेफिनेटली यहाँ से मदद मिलेगा और video को जो है पूरा सुनिएगा, आपके जितने सारे डाउट है वो आपका क्लियर हो जाएगा। और लास्ट में जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में विजिट कीजिएगा, सभी एग्जाम के लिए Memory based paper का जो है आपको लिंक दिया हूँ, उसको जाकर के फ्री ऑफ कॉस्ट है अटेम्प्ट कीजिएगा और बेस्ट क्वालिटी का टेस्ट का भी जो है लिंक दिया हूँ। अब दोस्तों देख सकते हैं कल एक नोटिस आया था, ऑफिशियल नोटिस है। मैं आप सभी को अपने टेलीग्राम चैनल पर नोटिस शेयर किया था और आपने नहीं देखा है तो टेलीग्राम चैनल पर जाकर के देख लीजिएगा, पूरा आपको जो है नोटिस का पीडीएफ आपको मिल जाएगा। यहाँ पर देख लीजिएगा, miscellaneous notification including notification order advertisement and notice issue by statutory body. यानी दोस्तों ये जो नोटिस है, जो एडवर्टाइजमेंट है, एक जो स्टैच्यूटरी बॉडी है वो जो है इशू किया है, इसके बारे में डिटेल में हम लोग बात करते हैं। दोस्तों इसमें दो पोस्ट के लिए एग्जाम होता है, E S I C U D C and stenographer के लिए। ESIC क्या होता है आप सभी को पता है कि employee state insurance corporation of India और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर आता है। इसमें अपर डिवीजन क्लर्क के लिए और स्टेनोग्राफर के लिए जो है notification आता है। आप देख सकते हैं अपर डिवीजन क्लर्क के लिए जो है 6306 जो है पोस्ट आने वाला है 2021 में। अब दोस्तों ये जो टोटल पोस्ट है इतना जो है वैकेंट है, इसमें से 75% जो है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के थ्रू होगा, यानी रिटन एग्जामिनेशन के थ्रू होगा। इसको आप अच्छे से समझिएगा। इसमें जो आपका प्री एग्जाम होता है, मेन होता है और कंप्यूटर स्किल टेस्ट होता है। ये जो आपका टोटल पोस्ट दिख रहा है 6306, इसमें से जो है 75% जो है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगा और 15% जो पोस्ट है प्रमोशन के बेसिस पर होगा और 10% जो है डिपार्टमेंटल एग्जाम होता है उसके थ्रू जो है होगा। यानी दोस्तों आपको जो है काफ़ी अच्छा खासा इसमें जो है वैकेंसी देखने को मिलेगा। यहाँ पर देख सकते हैं आपका सैलरी की बात करें तो मैंने जैसे आपको बताया कि पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर के eighty one thousand one hundred के आसपास में आपका सैलरी रहेगा, यानी बैंक क्लर्क से जो है ज़्यादा इसमें आपको सैलरी मिलेगा और भी जो है अदर बेनिफिट मिलता है वो आपको मिलेगा ही। और बैंक क्लर्क के कंपेरिजन में यहाँ पर वर्क जो है कम रहेगा, ज़्यादा प्रेशर नहीं रहेगा। इसमें जो है 18 साल से लेकर के 27 साल तक आपका उम्र रहेगा। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो डिग्री आपका होना चाहिए किसी भी जो है रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से और कंप्यूटर का आपको जो है नॉलेज होना चाहिए। यानी दोस्तों BANKING में जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है यहाँ भी जो है सेम है, आपको ग्रेजुएशन रिक्वायर होना चाहिए। और एज लिमिट की बात करें तो 18 से लेकर के 27 साल तक आपको जो है होना चाहिए। आप जनरल और ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट हैं और बाकी अदर कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो आपको जो है एज रिलैक्सेशन मिलेगा एज पर जो है गवर्नमेंट नॉर्म। तो जब अपना नोटिफिकेशन आएगा तो उसमें जो है पूरा डिटेल जो है एज लिमिट क्राइटेरिया जो है दिया रहेगा, उसके बाद हम लोग जो है डिस्कस करेंगे। लेकिन आपका मिनिमम जो है अठारह साल से लेकर के सत्ताईस साल के बीच में जो है आपका एज होना चाहिए। और दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको बता दिया सैलरी के बारे में, इसमें प्री और मेन एग्जाम होगा, उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा। और नोटिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो इसका नोटिफिकेशन आप सभी को बहुत जल्दी यानी आपको नेक्स्ट वीक में भी जो है नोटिफिकेशन इसका देखने को मिलेगा, क्योंकि ये ऑफिशियल जो है सब कुछ आ चुका है, सिर्फ जो है नोटिफिकेशन आना बाकी है। एग्जाम का स्ट्रक्चर वगैरह वहाँ पर सब कुछ जो है मेंशन रहेगा। तो दोस्तों आप अभी से इस एग्जाम के लिए जो है प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए, अभी से जो है करंट अफेयर का जो है प्रिपरेशन जरूर स्टार्ट कर दीजिए। आप BANKING और इंश्योरेंस एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं, साथ साथ में जो है आप जो है इसका भी जो है प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। आप देख सकते हैं ये जो आपका अपर डिवीजन क्लर्क के लिए जो है sixty three hundred zero six जो है पोस्ट आने वाला है, उसमें से जो है आपका 75% जो है डायरेक्ट अपना रिक्रूटमेंट के थ्रू होगा, डायरेक्ट जो है रिटन एग्जामिनेशन के थ्रू होगा, यानी जो फ्रेशर कैंडिडेट है उनको जो है यहाँ पर जो है सिलेक्शन होगा। दूसरा इसमें जो है स्टेनोग्राफर के लिए भी जो है पोस्ट आने वाला है, इसमें जो है 246 जो है पोस्ट आने वाला है। इसमें जो है आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आपका वही आपका एज लिमिट जो है 18 से लेकर के 27 साल के बीच में होना चाहिए। और इसमें जो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए। और इसमें आपका स्किल टेस्ट होगा, ड्यूरेशन जो है टेन मिनट का रहेगा, एटी वर्ड आपको पर मिनट जो है टाइप करना पड़ेगा। और बाकी जो है आप डिटेल यहाँ पर आप देख सकते हैं। यानी दोस्तों आपको जो है अपर डिवीजन क्लर्क के लिए और आपका स्टेनोग्राफर के लिए सैलरी की बात करें तो जो है आपका सेम ही रहेगा। यहाँ भी जो है आपका सैलरी जो है twenty five thousand five hundred से स्टार्ट होगा और एटी वन थाउजेंड वन हंड्रेड तक जाएगा। दोस्तों one of the best post माना जाएगा। अभी से जो है आप लोग जो है जान लगा के प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। सभी के सामने जो है गोल्डन अपॉर्चुनिटी है और यहाँ पर आप हंड्रेड परसेंट जो है सिलेक्शन ले सकते हैं। बाकी आप लोग जो है अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए। जैसे जो है नेक्स्ट वीक में आपको नोटिफिकेशन आएगा या जब भी नोटिफिकेशन आएगा तो हम आपको सब कुछ है डिटेल में डिस्कस करवाएंगे। प्रिपरेशन कैसे करना है इसका भी जो है स्ट्रेटजी आप सभी को बताऊंगा। तो आप लोग जो है अपने चैनल से जुड़े रहिए, इस video को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। कोई डाउट है तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए। और बेस्ट क्वालिटी का टेस्ट मैं आप सभी को रिकमेंड किया हूँ, उसको जा करके ले लीजिए।
जैसे नोटिफिकेशन आ जाएगा उसमें जो है वो टेस्ट जो है इंक्लूड हो जाएगा, यानी आपको जो है अलग से टेस्ट लेने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी जो है ऑफर चल रहा है ग्रेड अप का ग्रीन कार्ड टेस्ट जो आप लोग खरीद लीजिए। वहाँ पर आपको जो है अप्रॉक्सीमेटली आर एस थ्री हंड्रेड के आसपास में आपको जो है मोर देन फोर हंड्रेड ट्वेंटी आपको जो है मॉक मिल जाएगा। आप एस बी आई क्लर्क एग्जाम के लिए, S B I P O exam या किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको जो है बेस्ट क्वालिटी का टेस्ट मिल जाएगा। मेमोरी बेस्ड पेपर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। सेक्शनल टेस्ट जो है सेवेंटी फाइव प्लस आपको मिल जाएगा। और आप क्लर्क एग्जाम के लिए आप टेस्ट लगा रहे हो, आपको और भी जो है टेस्ट चाहिए, डिमांड होगा तो और जो है इसमें बीस प्लस जो है टेस्ट है और भी जो है इसको और इंक्रीज किया जाएगा। तो one of the best test है। आप एस बी आई क्लर्क के लिए या किसी भी बैंक और इंश्योरेंस एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसको जो है जा करके ले लीजिए। और दोस्तों E S I C U D C और स्टेनोग्राफर का जो पोस्ट है one of the best post माना जाएगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर आता है। तो अभी से इसके प्रिपरेशन में लग जाइए। आपके कोई डाउट है तो मुझे कमेंट करके पूछिए। इस video को लाइक कीजिए, शेयर जरूर कीजिए। Thank you for watching BankingCareer. God bless you all.